Hey guys and स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से। एंड इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं तारक मेहता में आने वाले अपकमिंग ट्विस्ट के बारे में। सो, आगे आने वाले एपिसोड्स में आपको देखने को मिलेगा कि पोपटलाल के पास आता है उसकी एक महिला जर्नलिस्ट फ्रेंड का कॉल, जो कि पोपटलाल से मिलने के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड है और उनसे शादी की बात भी करती है। भाई ऐसे में पोपटलाल की खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा, क्योंकि पोपटलाल जब भी शादी की बात आते हैं तो मदहोश हो जाते हैं। ऐसा ही कुछ आपको देखने को मिलेगा कि भाई पोपटलाल एक्साइटमेंट की वजह से सोने में भी बहुत ज्यादा दिक्कत फेस करने वाले हैं। एंड गाइस जो ये स्टोरी होने वाली है ये दो वीक्स तक तो लगभग चलेगी ही, क्योंकि तारक मेहता शो के मेकर्स आजकल स्टोरीज को कुछ ज्यादा लंबी करके बना रहे हैं। एंड क्वेश्चन ये उठता है कि भाई क्या पोपटलाल की शादी होगी? वेल गाइस, जैसे कि हमने पिछले एपिसोड्स में देखा है, पिछले सीन्स में देखा है कि पोपटलाल की शादी बिल्कुल आखिरी मोड़ पर ही टूट जाती है। लेकिन गाइस जैसा कि आपको पता होगा कि आसित कुमार मोदी ने ये स्टेटमेंट दिया था अपने एक इंटरव्यू में कि वो पोपटलाल की शादी 2021 में करा कर ही रहेंगे। वेल, हो सकता है कि ऐसा ना भी हो। एंड एक और रूमर है जो कि आ रहा है फैंस की तरफ से, उनको लगता है कि पोपटलाल की जर्नलिस्ट फ्रेंड पूजा पोपटलाल को बना रही है अप्रैल फूल। अब भाई बात आती है कि मैं ये किस बेस पर कह रहा हूं। मैं इस बेस पे कह रहा हूं कि जैसे कि आपने देखा होगा कि जो मॉर्निंग के सीन्स थे तारक मेहता में, उसमें पोपटलाल का पोपट हो जाता है, उसका एक फ्रेंड उसका पोपट कर देता है, उसे अप्रैल फूल बना देता है। एंड वो जो डे था वो अब है कि जैसे कि आपने देखा होगा कि पोपटलाल के पास जो कॉल थी वो रात को आई थी।
वो अब जा चुका।
एंड इसमें आपको देखा, देखने को मिला कि जो पूजा है यानी कि पोपटलाल की जर्नलिस्ट फ्रेंड, वो पोपटलाल को अगले दिन मिलने के लिए बुला रही है। तो ऐसे में मुझे नहीं लगता ये स्टोरी अप्रैल फूल वाली होने वाली है, क्योंकि जो फर्स्ट अप्रैल होता है उसी दिन अप्रैल फूल डे होता है एंड वो दिन ऑफिशियली तारक मेहता में बीत चुका है, तो हो कुछ भी हो सकता है।
कि।
एंड मैं आपकी राय जानना चाहूंगा कि आप लोग इसके बारे में क्या सोचते हैं, हमें comment सेक्शन में बताना ना भूलें। एंड ऐसी अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें।